Hello and a very good morning to all of you. I welcome you all to Topic Study YouTube channel and आज हम डिस्कस करने वाले हैं 25 दिसंबर के daily current affairs quiz, SSC, railway, banking, state PCS, UGC NET, airport authority of India और अन्य जितने भी गवर्नमेंट एग्जाम्स हैं, अगर आप उसके एस्पिरेंट्स हैं तो इस वीडियो को आप इजीली रेफर कर सकते हो। And this course is presented by me Naina Dubey. And ये सुबह सात से आठ के बीच में रोज़ाना अपलोड हो जाती हैं, तो अगर आपको कभी नोटिफिकेशंस ना आए तो हमारे playlist में भी आप चेक कर सकते हो। एंड अगर आप हमारे चैनल पे नए हैं तो इस रेड बटन पे क्लिक करके चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हैं। एंड अगर आपको ये वीडियो पसंद आए तो प्लीज़ लाइक ज़रूर करिएगा। And first of all मैं merry Christmas to all of you. And now question of the day, जैसे कि आज हम डिस्कस करेंगे कि Current Affairs से कुछ क्वेश्चंस मैं पूछूंगी जिसके आंसर्स आपको देने हैं, ठीक है। तो देखो हमारा पहला क्वेश्चन है, Skoch golden jubilee challenger award 2018 पुरस्कार से किन्हें सम्मानित किया गया है? ये हमारा फर्स्ट क्वेश्चन हो गया। सेकंड क्वेश्चन आती है कि किस राज्य सरकार ने कालिया योजना की घोषणा की है? एंड थर्ड वन, किस देश ने दुनिया भर में ब्रांडेड इंटरनेट सेवाएं प्रदान करने के लिए अपना पहला संचार उपग्रह लॉन्च किया है? जैसा कि मैंने कहा है कि जिस Current Affairs को मैं पढ़ाती हूँ आप कहीं से भी पढ़ लो, क्योंकि ये करेंट्स के न्यूज़ है, आप जहाँ से भी पढ़ना चाहें, बट आप कोशिश ज़रूर करिए कि आप इसके आंसर्स दे पाओ, ठीक है, ताकि ये चीज़ें आपकी रिवीजन होती रहेंगी। एंड कल कल जो मैंने क्वेश्चंस पूछा था कि एशियाई शेर संरक्षण परियोजना की शुरुआत किस मंत्रालय द्वारा की गई, आ, तो इसका आंसर है पर्यावरण, वन और जलवायु परिवर्तन मंत्रालय। सेकंड क्वेश्चन है, पतंजलि के वर्ल्ड हर्बल फॉरेस्ट प्रोजेक्ट का उद्घाटन किस शहर में किया गया? तो देखिए ये की गई हरियाणा में। एंड uh, मैं एक बात बता दूं, मैंने कुछ कमेंट्स पढ़े थे कि मैम सिक्स मंथ्स के Current Affairs करवाइए। तो देखिए मैं अनअकैडमी पे भी पढ़ाती हूँ। अनअकैडमी पे आप मुझे नैना दुबे से सर्च कर सकते हैं, जिसमें uh, वहाँ सिक्स मंथ्स के Current Affairs में कवर करके रखी हूँ। मैं यहाँ भी स्टार्ट करने वाली हूँ जल्द ही, तो नैना दुबे से आप मुझे अनअकैडमी पे देख सकते हो। अदरवाइज़ स्टैटिक में मैं बता दूं कि भीतरकनिका राष्ट्रीय उद्यान, सिमलीपाल राष्ट्रीय उद्यान ये किस राज्य में स्थित है? तो इसका आंसर हो गया उड़ीसा, ठीक है। तो नाउ अब हम स्टार्ट करते हैं अपना आज का daily current affairs quiz. And हमारा पहला क्वेश्चन है, प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने किस राज्य में 1817 के मतलब 1817 के पाइका विद्रोह पर एक स्मारक डाक टिकट और एक सिक्का जारी किया है? देखिए हमारे मोदी जी ने 1817 में जो पाइका विद्रोह हुआ था ना, उसके ऊपर उन्होंने एक स्मारक डाक टिकट और एक सिक्का को जारी किया। तो इस क्वेश्चन में ये बात हो रही है कि किस राज्य में उन्होंने किया है, तो ये उन्होंने किया उड़ीसा में। हमारे ऑप्शन हो गए बी उड़ीसा। देखिए फर्स्ट ऑफ ऑल हमें ये जानना है कि पाइका विद्रोह क्या था। तो देखिए 1817 में जो ये विद्रोह हुई थी, 1817 की जो मतलब ये विद्रोह थी ना, तो इसमें पाइका विद्रोह के रूप से ये जाना जाता था क्योंकि 1800 के शुरुआती दिनों में उड़ीसा के जो कृषक समुदाय थे उन्होंने ब्रिटिश राजस्व मॉडल के खिलाफ ये विद्रोह किया था। वहाँ के कृषि समुदाय ने जो ब्रिटिश रूल जो चल रहा था उसके खिलाफ ये विद्रोह हुआ था किसानों के समुदाय के द्वारा 1800 ईस्वी में। तभी से ये पाइका विद्रोह के नाम से जाना जाता है। मतलब ये समझ लीजिए कि अंग्रेजों के खिलाफ ये आज़ादी का सबसे पहला युद्ध था, ठीक है। तो पाइका विद्रोह पर ही ये स्मारक डाक डाक टिकट और जो सिक्का है वो हमारे प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी जी ने उड़ीसा में लॉन्च किया है, ठीक है। ऑप्शन हो जाते हैं बी उड़ीसा। एंड उड़ीसा के बारे में आप ध्यान रख सकते हैं कि नवीन पटनायक जी मुख्यमंत्री हैं, राज्यपाल है गणेशी लाल जी, राजधानी है भुवनेश्वर, सबसे बड़ा शहर है भुवनेश्वर, राज्यभाषा है उड़िया, राष्ट्रीय उद्यान है भितरकनिका राष्ट्रीय उद्यान एंड सिमलीपाल राष्ट्रीय उद्यान। नेक्स्ट क्वेश्चन पे हम बढ़ते हैं, किसने संयुक्त अरब अमीरात में फीफा क्लब क्लब विश्व कप 2018 जीता है? तो देखिए ये जीत लिया है रियाल मैड्रिड ने। हमारे ऑप्शन है बी रियाल मैड्रिड, और इन्होंने यूनाइटेड अरब अमीरात में ये हो रही थी जैसा कि फीफा क्लब विश्व कप 2018, इसमें इन्होंने फाइनल में अलेन को हराया है, ठीक है। तो ये ध्यान रखिए रियाल मैड्रिड ने फीफा क्लब विश्व कप का 2018 का जो विश्व कप था ये रियाल मैड्रिड ने जीत लिया है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, महाराष्ट्र केसरी का खिताब से किन्हें नवाजा गया? महाराष्ट्र केसरी, तो ये जान लीजिए सबसे पहले कि महाराष्ट्र केसरी अब है क्या। तो देखिए हमारी भारतीय शैली में ये एक प्रतिष्ठित कुश्ती चैंपियन है, ठीक है। कुश्ती की जो चैंपियनशिप होती है तो ये बहुत ही प्रतिष्ठित कुश्ती चैंपियन है महाराष्ट्र केसरी। अब इसका खिताब किसने जीता है? तो ये जीता है बाला रफ़ीक शेख ने, ठीक है। तेईस दिसंबर को इन्होंने पहलवान ये बाला रफ़ीक शेख ने इन्होंने महाराष्ट्र केसरी का अवार्ड जीता, खिताब जीता, समझ गया ना। ये कुश्ती चैंपियन होती है एक तरह की, और उन्होंने फाइनल राउंड में पुणे के अभिजीत कोटके को हराया है, बस ये ध्यान रखिए। और ये महाराष्ट्र केसरी जो है ना ये 1961 से चली आ रही है ये चैंपियनशिप, मतलब इसकी स्थापना 1961 में की गई थी। और किताब के रूप में उन्हें एक चांदी का गदा मिला है, एक लाख रुपए का पुरस्कार दिया गया, ये सारी चीज़ें हैं। और ध्यान रखिएगा बाला रफ़ी रखी रफ़ीक सेफ शेख हमारे ऑप्शन हो जाते हैं ए, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारे, अब देखिए हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन आता है, बुरुंडी सरकार ने किस शहर को देश की नई राजनी राजधानी घोषित की है? तो सबसे पहले आप ये जान लीजिए, ये जो बुरुंडी है ना, ये जो देश है ये आपकी ईस्ट अफ्रीका में पड़ता है, ठीक है। अफ्रीका का ये एक देश है, ये समझ लीजिए कि ये जो बुरुंडी नामक जो जगह है ये अफ्रीका में पड़ता है, अफ्रीका का ये देश है। तो ये चीज़ें पहले क्लियर हो गई, तो अब समझ में आ रही है। अब देखिए इन्होंने ना अपनी एक राजनीतिक राजधानी घोषित की है, तो ये ध्यान रखिए बुरुंडी की जो राजधानी थी वो थी बुजुम्बुरा, ठीक है। बट अब इन्होंने जो नई राजनीतिक राजधानी किसे घोषित किया है, तो इन्होंने किया है गीतेगा को। ऑप्शन हो जाते हैं ए गीतेगा, ठीक है। गीतेगा को इन्होंने अपनी राजनीतिक राजधानी घोषित किया है। 22 दिसंबर को उन्होंने गीतेगा जो है ना, ये बुरुंडी में एक छोटा केंद्रीय शहर है, तो इसे ही इन्होंने अपनी राज-, राजनीतिक राजधानी के रूप में घोषित किया है। और ये आप ध्यान रखिएगा कि इस, इनकी जो पिछली राजधानी थी वो थी बुजम्बरा, और बुजम्बरा जो है ना ये देश के आर्थिक केंद्र के रूप में काम करेगा, और गीतिगा जो है ये राजनीतिक राजधानी के रूप में घोषित की गई है। तो ये सारी चीज़ें ध्यान रखिए। इसके अलावा आप ध्यान रख सकते हो कि पियर जो है, पियर नुक नुकरुसिंजा वो बुरुंडी के राष्ट्रपति हैं, तो इनका नाम थोड़ा डिफिकल्ट है, बट हाँ आप अभी हमें यही ध्यान रखना है कि बुरुंडी ने जो देश है जो ईस्ट अफ्रीका में पड़ता है, इन्होंने अपनी राजनीतिक राजधानी जो है गीतेका को घोषित किया है। ऑप्शन है ये गीतेगा, गीतेगा सॉरी हाँ। नेक्स्ट क्वेश्चन है, आर्चरी एसोसिएशन ऑफ इंडिया के अध्यक्ष के रूप में कौन नियुक्त हुए हैं? तो आर्चरी एसोसिएशन ऑफ इंडिया के अध्यक्ष के रूप में नियुक्त हुए हैं B P B V P Rao. Option है हमारे A B V P Rao. देखिए वो असम कैडर के रिटायर आई ए एस हैं, आई ए एस ऑफिसर रह चुके हैं असम कैडर से, और even archery association of Assam जो है उसके ये उपाध्यक्ष भी रह चुके हैं, एज ए उपाध्यक्ष भी वो कार्यरत थे वहाँ। तो ये ध्यान रखिएगा कि आर्चरी एसोसिएशन ऑफ इंडिया के अध्यक्ष के रूप में बी पी वी राव जी नियुक्त हुए हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन पे हम बढ़ते हैं। भारत का पहला संगीत संग्रहालय किस राज्य में स्थापित किया जाएगा? सबसे पहली बात तो ये है कि हमारे भारत में पहला संगीत संग्रहालय बनी है। अब ये किस राज्य में स्थापित होगी? तो ये होगी तमिलनाडु में, ठीक है। ऑप्शन हमारे हैं सी तमिलनाडु। और 23 दिसंबर को जो संस्कृति और तमिल विकास मंत्री हैं ना पंडिराजन जी, इन्होंने इसकी घोषणा की है कि तमिलनाडु नाडु में हमारे देश का पहला संगीत संग्रहालय जो है वो स्थापित किया जाएगा। ऑप्शन है सी तमिलनाडु। नेक्स्ट क्वेश्चन पे हम बढ़ रहे हैं, किस राज्य में भीड़ हिंसा विरोधी विधेयक पास किया गया है? तो देखिए ये जो भीड़ हिंसा विरोधी विधेयक है इसके तहत क्या होगा कि जितने भी पीड़ित की जो मौत होती है तो पीड़ित की मौत पर हिंसा में शामिल लोगों को एक सक्षम आजीवन कारावास की सज़ा सुनाई जा सकेगी, ठीक है। मान लीजिए कि मतलब मान लीजिए कि कोई हिंसा में, कोई हिंसात्मक तौर पे अगर वो मौत हो जाती है तो फिर जिसके कारण से हुई है उन्हें आजीवन कारावास की सज़ा सुनाई जाएगी इस भीड़ हिंसा विरोधी विधेयक के तहत, ठीक है। और ये क्वेश्चन में बोला जा रहा है कि ये विधेयक जो है ये किस राज्य ने पारित किया, तो ये है मणिपुर। हमारे ऑप्शन है ये मणिपुर के मुख्यमंत्री है एन बीरेन सिंह, जो कि गृह विभाग का भी प्रभार संभालते हैं। तो उन्होंने ही राज्य विधानसभा में ये कहा कि मणिपुर भीड़ मणिपुर में भीड़ हिंसा विरोधी विधेयक को पारित किया गया है। तो ये सारी चीज़ें आपको ध्यान रखने हैं। ऑप्शन हो जाते हैं ए मणिपुर। नेक्स्ट क्वेश्चन है, भारतीय रिजर्व बैंक ने डिजिटल पब्लिक क्रेडिट रजिस्ट्री स्थापित करने के लिए कितनी प्रमुख आईटी कंपनियों को शॉर्टलिस्टेड किया है? तो देखिए आरबीआई भारतीय रिजर्व बैंक ने डिजिटल पब्लिक क्रेडिट रजिस्ट्री वो स्थापित करने वाले हैं, तो उसके लिए उन्होंने छः आईटी कंपनियों को शॉर्टलिस्ट किया है। उसके तहत क्या होगा, देखिए आ, उसके तहत ना ये अर्थव्यवस्था में जो क्रेडिट संस्कृति है उसे वो मजबूत करेगा, ठीक है। तो उसके लिए उन्होंने जो छः कंपनियां चुनी हैं तो वो है आपकी TCS, Wipro, IBM, Capgemini, Doon information service India and Mindtree. ये बहुत ही अच्छे हैं और न जाने माने सारे आईटी कंपनीज हैं, तो इन्हें ही आरबीआई के द्वारा चुना गया। ये याद रखिएगा कि टोटल सिक्स से ऑप्शन हो जाते हैं ए, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन पे हम बढ़ते हैं। भारत ने अपनी परमाणु सक्षम लंबी दूरी की किस मिसाइल का सफलतापूर्वक परीक्षण किया है? तो भारत ने जिस मिसाइल का सफलतापूर्वक परीक्षण किया है उसका नाम है अग्नि फोर, ठीक है। ऑप्शन है हमारे ए अग्नि फोर। और देखिए जैसा कि हम जान रहे हैं ये सरफेस टू सरफेस मिसाइल है, सतह से सतह की मिसाइल है। और ये उड़ीसा तट से जो डॉक्टर अब्दुल कलाम द्वीप पर इनका परीक्षण किया गया, इसका रेंज है 4000 किलोमीटर। तो ये कुछ बातें थी अग्नि फोर के बारे में। ये सरफेस टू सरफेस मिसाइल है, ये ध्यान रखिएगा। तो ये अग्नि फोर है जिसने भारत ने इसका अभी सफलतापूर्वक परीक्षण किया है हाल में ही, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, साइकिल से दुनिया का चक्कर लगाने वाली सबसे तेज एशियाई भारतीय महिला कौन बन गई है? तो देखिए साइकिल से इन्होंने पूरी दुनिया का चक्कर लगा लिया है। ये समझ लीजिए कि उन्होंने चौदह देशों में एक दिन में तीन सौ किलोमीटर तक साइकिल चलाने में आपकी 159 दिन बिताए हैं, 159 डेज़ बिताए हैं। मतलब 14 देशों में उन्होंने एक दिन में तीन सौ तीन सौ किलोमीटर तक की जो साइकिल चलाई है। तो ये समझ लीजिए कि कहा जा रहा है कि इन्होंने उनतीस हज़ार किलोमीटर की दूरी को पूरी की है। तो ये दुनिया भर में दुनिया का चक्कर लगाने वाली सबसे तेज़ एशियाई भारतीय महिला बनी है, चूँकि ये हमारे भारत की हैं। यह और भी अच्छी बात है, इनका नाम है वेदांगी कुलकर्णी। ऑप्शन हो जाते हैं बी, ये आप ध्यान रखिएगा, हमारे ऑप्शन है B Vedangi Kulkarni. Next question है, किसने वार्षिक राष्ट्रीय एकता के लिए सरदार पटेल पुरस्कार की घोषणा की है? सरदार पटेल पुरस्कार की घोषणा हुई है, सरदार वल्लभ भाई पटेल जी के नाम पे वो पुरस्कार दी जाएगी और ये पुरस्कार हर वर्ष दी जाएगी। इससे क्या होगा कि राष्ट्रीय अखंडता को आगे बढ़ाने के लिए एक उत्कृष्ट प्रयास समझ लीजिए, जिससे हमारे देश की जो अखंडता है ना वो आगे बढ़े, ठीक है। इसके पीछे का उद्देश्य यही है। तो ये घोषणा की गई है मोदी जी के द्वारा। हमारे नरेंद्र मोदी बाईस दिसंबर को गुजरात में जो डीजीपी आईजीपी की जो सम्मेलन हो रही थी, उस सम्मेलन को संबोधित करते हुए उन्होंने सरदार पटेल पुरस्कार की भी घोषणा की है, ठीक है, जो कि अखंड हमारी राष्ट्रीय अखंडता को आगे लेकर जाएगा, इसका ये उद्देश्य है। तो हमारे ऑप्शन क्या होगा, A Narendra Modi. Next question है, राष्ट्रीय उपभोक्ता दिवस कब मनाया गया? तो देखिए राष्ट्रीय उपभोक्ता दिवस हमने अभी अभी सेलिब्रेट किया है कल, मतलब 24 दिसंबर को। हमारे ऑप्शन हो जाते हैं डी। ये भारत में हर वर्ष मनाया जाता है 24 दिसंबर को, ठीक है। और देखिए इसका थीम आप ध्यान रख लो कि उपभोक्ता शिकायतों का समय पर निपटान है। ये उन्होंने थीम रखा था, विषय रखा था जिस पर ये सम्मेलन हुआ, ये जो दिवस हुआ उसे मनाया गया है। देखो इस दिन क्या हुआ था ना कि उपभोक्ता संरक्षण अधिनियम 1986 को राष्ट्रपति की सहमति प्राप्त हुई थी इसको। और उपभोक्ता संरक्षण अधिनियम का उद्देश्य क्या है कि उपभोक्ता जो भी हैं उन्हें विभिन्न प्रकार के शोषण के खिलाफ एक सुरक्षा प्रदान करना है, ठीक है। तो इसलिए हम ये राष्ट्रीय उपभोक्ता दिवस को मनाते हैं और ये 24 दिसंबर को हमने मनाया है। So thank you so much and अगर आपको ये वीडियो पसंद आया तो प्लीज़ लाइक ज़रूर करिएगा। And once again merry Christmas all of you.